हेलो गुड मॉर्निंग साथियों, आप सभी का मेरे YouTube channel OnlyEducationHub पर बहुत बहुत स्वागत है। चलिए स्टार्ट करते हैं हम हमारे आज नए लेक्चर को, जिसका नाम आपके सामने लग चुका है BOAT AND STREAM. जी हाँ, नाव एंड धारा। यदि आप हिंदी में इसको समझें तो ये नाव एंड धारा के नाम से जाना जाता है, तो आपको ध्यान रखना है बच्चे। यदि आपने मेरी लास्ट सीरीज जो time speed and distance की थी, यदि आपने उस सीरीज को अटेंड नहीं किया है, यदि वो वीडियोस नहीं देखे आपने, तो प्यारे बच्चे प्लीज डिस्क्रिप्शन में जाइए और पहले उन दोनों वीडियो को देखिए, वहां पे सारा का सारा बेसिक कॉन्सेप्ट्स क्लियर है। यदि आपके वो लास्ट दो वीडियो कहीं ना कहीं क्लियर हैं तो मेरा जो आज जो वीडियो चल रहा है BOAT AND STREAM पर, ये हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगा, एक परसेंट भी डाउट नहीं आएगा, क्योंकि सारे के सारे कॉन्सेप्ट, सारी की सारी कहानी वो पिछली वीडियो पे ही रिलेटेड है, राइट। तो चलिए हम बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं, हमारे कॉन्सेप्ट्स को समझने का प्रयास करते हैं, कितने अच्छे से चीजें बनाई जा सकती हैं इसके बारे में चर्चा करते हैं। देखिएगा, समझिएगा बहुत ध्यान से, राइट। इंपॉर्टेंट बात बताने चाह रहा हूं मैं। चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को, जल्दी से लाइक कर लीजिए और अगले स्लाइड पे चलते हैं। देखिएगा, ये लीजिए, पहला हम बेसिक कॉन्सेप्ट समझ ले बच्चे। दो नाव मैंने सामने रखी हैं, जी हाँ, मैं इनका नाम boat दे रहा हूं, ये नाव है आपके लिए बच्चे, ठीक है। अब इन नाव की यदि हम बात करें तो हमारे केस में BOAT AND STREAM में ये दो ही केस हमको समझना बचे, जिसको हम लास्ट क्लास में जब दो ऑब्जेक्ट मूविंग कंडीशन में थे तो उस समय हम रिलेटिव स्पीड के नाम से जान रहे थे। तो इस बार भी हमारे पास दो ऑब्जेक्ट हैं, एक हमारे पास boat है और दूसरा हमारे पास वाटर है। इन दोनों का केस फिर से समझना होगा, तो देखिएगा बड़े ध्यान से, कॉन्सेप्ट को पकड़ने का प्रयास करिएगा। आपके सामने boat है, मान लेते हैं हमारे पास ये वाटर है। वाटर का फ्लो किसी एक डायरेक्शन में ही होगा, आपको पता है नदी है, तालाब है, तालाब में तो रुका हुआ पानी होता है। नदी की बात करें तो उसकी धारा की जो दिशा है वो एक ही होती है सर, राइट। आपके हिसाब से उसकी बदलती नहीं है दिशा, सिर्फ आप अपनी दिशा बदलते हो, धारा अपनी दिशा नहीं बदलती। तो इसका मतलब यदि मैं वाटर की डायरेक्शन दोनों ही केस में यदि सेम लेके चलूं, ठीक है, लेकिन एक बार boat हम धारा की दिशा में ले जाने का प्रयास करते हैं, ये boat हमारी धारा जिस दिशा में जा रही है उसी दिशा में ले जाने का प्रयास करेंगे, तो आप मेरे को बताओ जिस डायरेक्शन में वाटर बहेगा उसी डायरेक्शन में आप अपनी boat लेके जाओगे तो आपको ज्यादा वर्क करना पड़ेगा कि कम वर्क करना पड़ेगा? तो आपका जवाब होगा सर हमको कम काम करना पड़ेगा, क्योंकि वो वाटर जो है वो हमको ढकेलने का काम कर रहा है, वो भी हमको उसी तरफ ले जाने का काम कर रहा है। इसका मतलब हमको यहाँ पे एफिशिएंसी कम लग रही होगी। तो हमारे पास ध्यान रख लो उस रिलेशन में boat एंड वाटर की जो स्पीड है बच्चे वो दोनों ऐड हो जाएगी।
जुड़ जाएगी, ये ध्यान रखिएगा। सेम डायरेक्शन का केस जरूर है, लेकिन सर boat वाटर के केस में ये कंडीशन प्लस हो जाती है और इस कंडीशन का नाम बच्चे डाउन स्ट्रीम कहलाता है। ये है रिलेटिव स्पीड, लेकिन इसका स्पेसिफिक नाम हमारे क्वेश्चंस में दे रखा होता है जिसे हम बोलते हैं डाउन स्ट्रीम। धारा की दिशा में नाव की चाल, धारा की दिशा में नाव की चाल, ऐसा लिखा होगा प्यारे बच्चे आपको, ठीक है, हिंदी वाले बच्चे समझते चलना। दूसरा केस डिस्कस करते हैं। मान लो धारा की दिशा वही है, उसकी स्पीड मान लो मैंने W किलोमीटर पर आवर ले ली। अच्छा, जो boat है उसकी स्पीड हम B ही लेके चलते हैं, तो B किलोमीटर पर आवर की रेट से, लेकिन अब विपरीत दिशा में यदि ट्रैवल करा रहे हैं boat को, तो उस केस में ध्यान रख लो आप वाटर का अपोज कर रहे हो। भाई धारा की विपरीत दिशा में यदि तुम तैरना स्टार्ट करते हो, boat आगे ले जाना चलते हो, तो आपकी एफिशिएंसी ज्यादा लगती है। तो एफिशिएंसी यदि ज्यादा लग रही है, इसका मतलब वर्क नेगेटिव में जाने लग रहा है। तो इस केस में हमारी बोट एंड वाटर की जो कंडीशन है वो ध्यान रख लीजिएगा बच्चे माइनस में जाएगी। तो ध्यान से आप समझिएगा दोनों केस, और इस केस का नाम बोलते हैं बच्चे अप स्ट्रीम। तो बहुत अच्छे से आपको ये बात समझ आ गई होगी। जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट बना लीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट यही है, बस इसके अलावा कुछ नहीं पढ़ना boat and stream में। बाकी सारी बातें वही D is equal to S into T पे ही सारे क्वेश्चन मैं आपको सिखाऊंगा। तो यदि आपने लास्ट वीडियो में छोटी-छोटी सी बातें नहीं पढ़ी हैं प्यारे बच्चों, तो आप प्लीज डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक पे क्लिक करके वो सारे वीडियो आप देख लीजिए। बहुत अच्छा आपका रिस्पांस मिल रहा है, तो आप मेरे कंटेंट को देखिए, मेरी क्वालिटी देखिए वीडियोस की, कितने अच्छे से मैं आपको सिखाने का प्रयास कर रहा हूं, लेके आ रहा हूं आपके लिए। काफी मेहनत के साथ आपके ये कंटेंट को तैयार कर रहा हूं और इतनी बढ़िया से स्लाइड्स में देख पा रहे हो कितनी डिजाइनिंग के थ्रू मैं आपको समझा रहा हूं। तो ये सारा वर्क आपका मोटिवेशन है, राइट। आप लाइक करते हैं, आप वीडियो को शेयर करते हैं, उसी वजह से ये इतनी क्वालिटी आपके सामने दिख रही है। ध्यान से इस वीडियो को भी लाइक कर लीजिए और दूसरों के साथ शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलना है। देखते हैं पहले क्वेश्चन के साथ बच्चे, ये रहा फर्स्ट क्वेश्चन। फटाफट पहले क्वेश्चंस को रीड कर लीजिए और चलिए इसको स्टार्ट करेंगे फिर हम अच्छे से कॉन्सेप्ट के थ्रू, ठीक है। बेसिक कॉन्सेप्ट ज्यादा डिस्कस नहीं करना इसमें। सुनो यार, a boat row down in river at 21 kilometre per hour. ध्यान रख लो, जब भी किलोमीटर पर आवर तुमको कहीं दिख जाए तो आप समझ लो सर ये स्पीड की यूनिट है, मतलब स्पीड के बारे में बात कर रहे हैं। अब मेरे क्वेश्चन ने बोला है डाउन में जा रहा है बच्चा, तो जैसे तुमको डाउन दिखे बच्चे ध्यान रख लो एक बात कि भैया ये B प्लस डब्ल्यू के बारे में बताना चाहता है और ये वैल्यू हमारे क्वेश्चन के हिसाब से बच्चे कितनी है, 21। लिखते जाओ, पढ़ते जाओ। And the row up, row up का मतलब opposite direction, right, in the river at 9 kilometre. तो भैया ध्यान रखो, यदि अप स्ट्रीम का केस होगा, रो अप लिखा होगा, अपोजिट डायरेक्शन ऑफ लिखा होगा, ऐसे सारे केस बच्चे अपोजिट के होंगे, राइट। अब ध्यान रखो, जब दो इक्वेशन आपके पास होती हैं, मैंने लास्ट में भी आपको ये बात बताई थी, जब आपके पास दो distance के बीच की रिलेशन बताई थी जिसमें 8 ज्यादा स्पीड वाला रिलेशन मैंने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था, ये वही कॉन्सेप्ट फिर से है। ध्यान रखो, जब एक पॉजिटिव एक नेगेटिव इक्वेशन है तो हमें पहले वेरिएबल की वैल्यू निकालना हो बच्चे तो इन दोनों को ऐड करो, कांस्टेंट को ऐड करो बच्चे, और क्या बताया था, इस नंबर का आधा कर लो, यही मैंने सिखाया था। सेम कंडीशन यदि बच्चे W की वैल्यू निकालना है, दूसरा वेरिएबल निकालना है, तो इस बार हम दोनों को माइनस करेंगे प्यारे बच्चे और इसको आधा कर देंगे, यही हमने रिलेशन पढ़ा था। तो यार इनको ऐड किया आपने तो ये बना 30 और डिवाइड कर दें बच्चे 2 से तो आ गया 15 किलोमीटर प्रति घंटा, क्योंकि यूनिट से हमने कोई छेड़छाड़ नहीं करी तो एज इट इज वैल्यू आ गई और हमें नाव की चाल निकालनी थी बच्चे, तो हमारा आंसर आ गया 15 किलोमीटर पर आवर। देखा आपने कितना आसान क्वेश्चन था, इतने आसानी से आप क्वेश्चनों को बना पाएंगे कि आपको बिलीव नहीं होगा। बहुत छोटी छोटी सी बातें हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और, और ध्यान से आप बने रहिए मेरे साथ। अगला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आपके सामने है, a swimmer can swim down stream, फिर से मुझे डाउन स्ट्रीम दिखा, at the speed of 14 kilometre per hour. कोई एक पर्सन है या नाविक है, वो भाई डाउन स्ट्रीम में जाता है तो उसकी स्पीड रहती है 14 किलोमीटर प्रति घंटा, लेकिन बोलता है एंड अप स्ट्रीम कितना है बच्चे, 6 है, और मेरे को मालूम पड़ गया b माइनस डब्ल्यू की वैल्यू कितनी होगी बच्चे, 6। बस दोनों इक्वेशन आपको लिखना नहीं पड़ेगी प्यारे बच्चे, सिर्फ आंसर लगाने की जरूरत होगी। इस बार हमारे क्वेश्चन ने बोला find the speed of a swimmer in the still water. ये कंफ्यूजिंग पॉइंट आपको दिखाया जा सकता है, ध्यान रखो जब भी स्टिल वाटर का केस होगा तो ध्यान रखो जो चीज मूविंग में है आप उसका आंसर निकालेंगे, तो उससे फर्क नहीं पड़ता कि यहाँ रिलेटिव स्पीड निकालना पड़ेगी, ये चीज की जरूरत नहीं पड़ती है, ध्यान समझिएगा। तो हमें क्या निकालना बच्चे, नाविक की चाल, मतलब बी की वैल्यू निकालना। तो मैंने अभी बोला दोनों को जोड़ो बच्चों, तो आपने 14 प्लस 6 किया 20 और इस नंबर का बच्चे आधा कर दिया, तो मेरे को लगता है आपका आंसर भी 10 किलोमीटर प्रति घंटा होगा। और ऐसे क्वेश्चन के लिए बच्चे पेन नहीं चलाना पड़ेगा, मैं आपको बिल्कुल गारंटी के साथ बोल रहा हूं, ये बातें बहुत आसान हैं, ये चुटकी बजाते आपके आंसर्स निकाले जा सकते हैं, इतने आसान क्वेश्चन है। ठीक है, चलिए जुड़ते हैं। वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज लाइक जरूर बनाइए, राइट, लाइक जरूर कीजिए और दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिए। देखिएगा अगला क्वेश्चन, एक और क्वेश्चन आपके सामने है। आज थोड़ा सा मैं नॉन स्टॉप जाने वाला हूं बच्चे, विदाउट एनी ब्रेक, क्योंकि ये वो चैप्टर डिस्कस कर रहा हूं जो प्रीवियस टू चैप्टर पे इतना एफर्ट्स लगाया है ना, उस एफर्ट्स को आज मैं बिल्कुल कूल माइंड से आपको चीजों को समझाने लग रहा हूं, राइट, आराम से स्मूथली ये सारी बातें चलेंगी, ध्यान से बने रहिए। क्या बोलता है, speed of a boatman in the direction of stream. ध्यान से सुनो, in the direction of stream लिखा हो या फिर डाउन स्ट्रीम लिखा हो, दोनों बातें बच्चे एक जैसी होती हैं। इसका मतलब फिर से b प्लस डब्ल्यू की वैल्यू मेरे क्वेश्चन ने कितना दे दिया बच्चे, 15 दे दिया। अब मेरे क्वेश्चन ने बोला while the speed of a stream, stream हो क्या हो, स्ट्रीम हो, वाटर हो, रिवर हो, ये सारे केस वाटर के जाएंगे। तो इस केस में हमें W की वैल्यू बच्चे दे रखी है 1.5, तो इस बार मैं 1.5 यहां पे लगा के इसको 15 के बराबर करने वाला हूं। तो यहां से मेरे पास B की वैल्यू आ गई और ये हो गई 15 माइनस 1.5 इसका मतलब बच्चे हो गया 13.5। ये क्या निकला? ये निकल गया सर बी की वैल्यू, मतलब boat की स्पीड आपने पता कर ली, लेकिन क्वेश्चन ने क्या बोला है, what is the speed of a boatman against the stream, मतलब धारा की विपरीत दिशा में चाल निकालना है। इसका मतलब हमें b माइनस डब्ल्यू की वैल्यू बच्चे बताना है। तो आप मेरे को बताओ b की वैल्यू 13.5 है और w की वैल्यू तो सर दोनों केस में सेम होगी, जो कि हमें दे रखी कितनी बच्चे 1.5। और यदि हम इस नंबर को माइनस कर दें तो कोई दिक्कत नहीं होगी 12 किलोमीटर प्रति घंटा आंसर लगाने में, और यही इस क्वेश्चन का सबसे सटीक आंसर होगा। देखा आपने, इतने आसान क्वेश्चंस हैं, इतने आसानी से आप क्वेश्चनों को बना सकते हैं कि आप खुद अपने आप पे बिलीव नहीं करोगे जो मैंने तरीके आपको सिखाए हैं। ठीक है, बढ़ते हैं आगे और चलिए अगले क्वेश्चन पे। एक और नया क्वेश्चन बहुत अच्छे से समझने का प्रयास करिएगा और ध्यान से इस क्वेश्चन को बनाइएगा। वीडियो को प्लीज बार बार पॉज करिए और क्वेश्चन को ट्राई करने का प्रयास करिए, फिर आंसर देखिए। राइट, मिलते हैं, देखिएगा इस क्वेश्चन को। क्या बोला है, a swimmer swim a distance, इस बार दूरी बोली है, in six hours in down stream, मतलब धारा की दिशा में बंदा जा रहा है इस बार। कितनी दूरी, 36 किलोमीटर, कितने घंटे, 6। अब ध्यान रखो डाउन स्ट्रीम मतलब स्पीड के बारे में बात करते हैं हम लोग। अब ये स्पीड है तो क्या हम इसको ऐसे समझ लें, ये d अपॉन टी के बराबर है, क्योंकि distance अपॉन टाइम बच्चे स्पीड होती है। तो आप मेरे को बताओ कि ये बंदा 36 गया 6 की रफ्तार या 6 घंटे में, तो यार कितने की रफ्तार से जा रहा होगा, 6 किलोमीटर प्रति घंटा, मतलब b प्लस डब्ल्यू की वैल्यू तुमने 6 निकाल ली। मतलब बात को घुमा के बोल दिया बस, और कुछ नहीं है। बात तो वही पूछी जो हमने पिछले दो क्वेश्चनों में देखी, राइट। यही वो बात दोबारा पूछी गई है, बस थोड़ी सी बात घुमा के पूछी कि भैया दूरी भी दे दो, टाइम भी दे दो, तो क्या फर्क पड़ता है, स्पीड निकालना आती है आप सारे बच्चों को। तो ध्यान से आप बने रहिए, क्वेश्चनों को घुमाएगा लेकिन हमारे सारे बच्चों को घूमना नहीं है, ध्यान से समझना। अब बोलता भैया 40 जाओ लेकिन कितना घंटा लगा जाओ, 8, किस डायरेक्शन में, तो अप स्ट्रीम, मतलब बी माइनस डब्ल्यू स्पीड में। तो यार 40 को जरा 8 से डिवाइड कर लो तो आपको पता 8 5 40 होता है, इसका मतलब ये वैल्यू बच्चे कितनी हो गई, 5 हो गई। अब बताओ पूछा क्या, शांत जल में नाविक की चाल, वही बी की वैल्यू। अब ध्यान रखो, बोटमैन बोले बच्चे, boat बोले या शिप बोले या स्टीमर बोले, सारे बच्चे बी से डिनोट करो, बार बार वेरिएबल को बदलो मत, कंफ्यूजन मत लाओ दिमाग में। वो यू और वी वाले तरीके को थोड़ा सा शॉर्ट करके मैंने आपको सिर्फ दो वेरिएबल में उलझाया, वो है बी और डब्ल्यू। ठीक है, बात ध्यान से समझिएगा।
क्या पूछा बच्चे, बी की वैल्यू, तो आपको पता है छह प्लस पांच कितना हो जाएगा बच्चे, ग्यारह। ग्यारह का आधा सारे बच्चों को बहुत अच्छे से आता है भैया, पांच पॉइंट पांच किलोमीटर प्रति घंटा, और यही हमारे इस क्वेश्चन का राइट आंसर बन जाएगा। बहुत बढ़िया से आपको समझ आ गई। यदि आपको वीडियो, प्लीज मैं आपको बार बार बोल रहा हूं, वीडियो पसंद आ रहा है तो जरूर शेयर करिए, राइट। चैनल पे यदि नए हैं तो बिल्कुल सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, राइट। बहुत ध्यान से, बहुत अच्छे से क्वेश्चनों को बनाने का प्रयास करिए। ये क्वेश्चंस आपके लिए हैं और आपके लिए मैं हमेशा बनाऊं, ध्यान से देखिएगा। अगला क्वेश्चन ये रहा सर, एक और नवा क्वेश्चन, और बढ़िया से इन क्वेश्चनों को समझने का प्रयास करिए और बहुत अच्छे से आप इन चीजों को देखने का प्रयास करिए। देखिएगा, बोलता है इन थ्री आवर्स, तीन घंटे में बोला है, तीन घंटे में in in a three hours a swimmer can row, right. वही कंडीशन है, मतलब आपने वो देखी होगी जिससे वो चलाता है नाव, राइट, बो उसको बोलते हैं। 21 kilometre in down stream and 15 kilometre in against stream. चलो बच्चे कोई दिक्कत नहीं, देखो यार B plus W, भैया क्या डायरेक्शन क्या है, डाउन स्ट्रीम, कितना किलोमीटर, 15, कितने घंटे, तीन, तो भैया तीन पांच पंद्रह होता, मतलब B plus W की वैल्यू पांच हो गई। अब B minus W में कितना के डिस्टेंस जा रहा है बच्चे, तो ये जाने लग रहा है, आ, मैंने शायद उल्टा लिख दिया है, इसको जरा सही कर लो बच्चों। देखो यार ये रिलेशन तुम्हारा यहां लगा लो, मतलब पांच यहां आ जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, मैं इसको इरेज कर देता हूं। ध्यान से समझिएगा, बहुत प्रयास करिए आपकी चीजें बहुत सटीक हो जाएं और आपको कोई भी दिक्कत ना आए इतनी सी भी, राइट। देखिएगा अब उसके बाद मेरे पास B plus W इक्कीस है बच्चे, तो मेरे को यहाँ पर 21 को 3 से डिवाइड करना था, तो ये वैल्यू तीन सात इक्कीस होती है, मतलब 7 यहाँ आएगा, ठीक है बात। अब मेरे क्वेश्चन ने बोला find the speed of a stream, ध्यान से सुनिए, जल के बारे में पूछा है सर, जल की चाल क्या होगी, धारा की चाल क्या होगी, इस बार W निकालना है प्यारे बच्चे। तो भैया 7 को 5 से माइनस कर लो और डिवाइड बाय 2 कर लीजिए, डायरेक्ट शॉर्टकट मैंने आपको पढ़ाया है। तो भैया दो बाय दो कितना होता है, एक ही तो होता है, तो आंसर कितना लगा दोगे, 1 किलोमीटर पर आवर। बात समझ रहे हो, बहुत आसान बच्चे क्वेश्चन हैं, इनके लिए कोई ज्यादा समय देने की जरूरत नहीं है, ये इतने आसान है, राइट। ध्यान से बने रहिए और देखने का प्रयास करिए मैं क्या आपको सिखाना चाहता हूं, ठीक है, ध्यान से देखिए आगे। एक और क्वेश्चन, थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन है, मैंने इस चीज को सामने सामने लिख दिया है, लेकिन ये देखने में बड़ा है बच्चे, है कुछ भी नहीं इस क्वेश्चन के अंदर भी, राइट। ध्यान से समझना। क्या बोलता है, दो स्थानों के बीच की दूरी 108 क्वेश्चन ने दे रखी है, सही है बात। दो नाव दोनों स्थानों से समान समय पे चलना स्टार्ट करते हैं, राइट। अब भैया मेरे को एक चीज मेरे को बताओ, यदि मैं बोलूं कि ये मान लो दो जगह है, ठीक है, अब दो जगह मान लो ए प्लेस ये रही और बी प्लेस ये रही, दोनों जगहों से चलेगी नाव, एक यहां से चलेगी और एक यहां से चलेगी। अब मेरे को बताओ boat वाटर का केस है तो भैया नाव चलेगी तो धारा की कोई ना कोई तो दिशा होगी, तो मान लो मैंने धारा की दिशा इस डायरेक्शन में ले ली, अब मेरे को बताओ ए पॉइंट से चलने वाला किस डायरेक्शन में जा रहा है? सर धारा की दिशा में जा रहा है, तो इसका मतलब उसकी स्पीड क्या होगी बच्चे? बी प्लस डब्ल्यू होगी। लेकिन जो दूसरे बी पॉइंट से चल रहा है बच्चे, वो अब धारा की अपोजिट डायरेक्शन में चलेगा, विपरीत दिशा में चलेगा, इसका मतलब उस बंदे को जो रिलेटिव स्पीड मिलेगी वो बी माइनस डब्ल्यू मिलेगी। तो यही पॉइंट आपको समझना था, बाकी इस क्वेश्चन में कुछ भी नहीं था बच्चे। अब बताओ मेरे को, इन दोनों के बीच की दूरी तो 108 दे रखी है। मैंने आपको बोला था लास्ट सेक्शन में जब आपको वीडियो में सिखाया था, मिलने का समय हमेशा बराबर होता है दोनों का। तो मेरे को एक चीज बताओ, ये दोनों सेम टाइम पे भी चल रहे हैं तो 108 की दूरी किस स्पीड से तय करना है? एक 12 एक 15 दे रखा है। तो बच्चे इसको रिलेटिव स्पीड मान लो, चाहे आप बी की स्पीड मान लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं रिलेटिव स्पीड लेके चलता हूं। मान लो ये 15 की रफ्तार से चल रहा होगा बंदा, ये 12 की रफ्तार से चल रहा होगा। तो अब मुझे बताओ दोनों के बीच में रिलेटिव स्पीड क्या बनेगी? तो यार boat वाटर का केस कंबाइन हो चुका है, कंफ्यूज नहीं होना। boat वाटर का केस कंबाइन हो चुका है, अब दोनों पर्सन एक दूसरे की ओर बढ़ने का काम कर रहे हैं, तो भैया स्पीड क्या होगी? प्लस होगी इस बार, प्लस होगी, कंफ्यूज नहीं होना है, मैं यही बात समझाना चाहता हूं। boat वाटर का केस बच्चे आप समझ चुके हो, अब ये केस जनरल चल रहा है, इसका मतलब यहां पे रिलेटिव स्पीड क्या होगी बच्चे? तो 15 प्लस 12 हो गया 27 किलोमीटर पर आवर। अब बताओ टाइम पूछा प्यारे बच्चे, तो टाइम पूछा तो 108 की दूरी 27 की रफ्तार से चलोगे तो भैया कितने घंटे लगेंगे? सिर्फ 4 घंटे तो लगेंगे, क्योंकि 27 का 4 गुना 108 ही तो होता है। इसका मतलब इसका राइट आंसर जो बना है वो सिर्फ और सिर्फ 4 घंटे बना सर। इतना आसान क्वेश्चन है, फिर से मैं आपको बता दूं सर, दो स्थान थे, उनके बीच की दूरी थी और दोनों पर्सन अपने स्थानों से चलना चालू कर रहे हैं। भाई रिलेटिव स्पीड की रिलेशन है b प्लस डब्ल्यू हमने बना लिया क्योंकि धारा की कोई ना कोई दिशा होगी, बस रिलेटिव स्पीड को जोड़ दिया, डिवाइड कर दिया, मीटिंग टाइम आ गया, आंसर आ गया, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अगला क्वेश्चन बहुत आसान से क्वेश्चन है, घबराने की जरूरत नहीं है, बस वीडियो में कोई चीज नहीं समझ आए तो दोबारा देख लेना, वीडियो को स्लो करके देख लेना, जैसे तुमको देखना देखना, लेकिन इसको इत्मीनान से देखना, बहुत अच्छे से समझने का प्रयास करना। जुड़िएगा अगले क्वेश्चन से। क्वेश्चन बोलता है a boat takes double of time taken by it to go down stream, मतलब डाउन स्ट्रीम में जाने में दो गुना समय लगता है, ठीक है, while coming in up stream. अब ध्यान रखो लैंग्वेज जो दे रखी है बच्चे वही समझ के चलना, अब अपने दिमाग से मत लगाना कि भैया डाउन में तो भाई ज्यादा लगना चाहिए कम लगना चाहिए, मत सोचो, क्वेश्चन जो बोला वही समझ लो। मैं मान लूं बच्चा ये डी दूरी जाता है, ध्यान समझना, क्योंकि मेरे पास रिलेशन रिलेट करके टाइम को लेके आया, तो मुझे पता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड क्या होता है प्यारे बच्चे, टाइम होता है। तो यार ये लो सर डाउन स्ट्रीम में जाने वाला समय, मान लेते हैं वही दूरी अप स्ट्रीम में गया होगा, तो ये लो भाई अप स्ट्रीम का टाइम आ गया। बोलता डाउन में जाने में दो गुना समय लगता है, तो भैया इसमें एक लगता होगा, जब तो इसको इससे बराबर कर सकते हैं अपन लोग। तो देखो यार यहां से हम यदि नंबर को थोड़ा सिंप्लीफाई करें, मैं मार्कर बदल लूं तो ज्यादा अच्छे से आपको क्लियर हो जाए।
यदि मैं इसको डी से डी काट दूं तो बच्चे कोई फर्क नहीं पड़ा। अब बच्चे इनको क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो तो आपके पास ये बच्चे हो जाएगा टू बी माइनस और कितना हो जाएगा टू डब्ल्यू बराबर बी प्लस डब्ल्यू। बात सही है। अब मेरे को बताओ इस क्वेश्चन ने शायद कुछ बात और बोली है क्या? क्या बोली है सर? हाँ, वाटर की स्पीड बच्चे तीन दे रखी है तो यहाँ पे बच्चे तीन रख दो, राइट। तो हो जाएगा टू बी माइनस तीन दूना कितना हो गया बच्चे छह, बराबर हो जाएगा बच्चे बी और यहाँ पे कितना हो गया बच्चे तीन हो गया। बात सही है। अब तुम इसको यहाँ ले आओ, इसको वहां पहुंचा दो, तो भैया टू बी माइनस बी हो जाएगा इधर और ये छह प्लस का हो जाएगा बच्चे वहां जाके। तो यार यहाँ पे बी बराबर कितना हो गया nine kilometre per hour. That will be the right answer. कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी भी बच्चे को हुई हो तो प्लीज आप मुझे मैसेज करके बता सकते हैं, आप कमेंट में अपने कमेंट टाइप करके बता सकते हैं। बहुत सारे बहुत आसान से क्वेश्चन हैं, ठीक है। जुड़ते हैं अगले क्वेश्चन से। देखिएगा अगला क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है बच्चे, और इस बार मैंने ऑप्शन लिखे हुए हैं, इसका मतलब इस क्वेश्चन का कुछ ना कुछ पार्ट जो है वो ऑप्शन से ही बनना ज्यादा आसान होता होगा। ऐसा नहीं विदाउट ऑप्शन नहीं बना सकते, बना सकते हैं, लेकिन आसान जो तरीका होगा वो ऑप्शन को यूज करके ज्यादा अच्छे से होगा। तो ध्यान समझिएगा। A boat goes six kilometre upstream and back again to starting point. अब मेरे को बताओ ये बंदा छह किलोमीटर गया तो भैया अप स्ट्रीम में गया, इसका मतलब उसकी स्पीड भी माइनस लो, तो इतना समय लगा। तो भाई अप में गया तो ऑब्वियसली बात है डाउन में वापस आएगा, तो भैया छह किलोमीटर यदि ये डाउन में आ जाए तो भैया ये जाने वाला समय हो गया, ये आने वाला समय हो गया। बोलता दोनों समय टोटल मिला के सर उसको दो घंटे लगते हैं। फिर से समझ लो, क्वेश्चन ने बोला छह किलोमीटर अप में जाता है और back again to starting point, मतलब वो वापस आता है छह किलोमीटर, तो उसको टोटल समय दो घंटे लगता है। तो भैया छह को डिवाइड कर दो उसकी स्पीड से जाने वाली से, तो अप में जा रहा तो मैंने बोला डाउन में वापस आना चाहिए क्योंकि BOAT वाटर का केस है। तो आपके पास एक इक्वेशन बन गई। अब मेरे को बताओ प्यारे बच्चे, इसमें बी की डब्ल्यू की वैल्यू दे रखी है चार, तो क्या यहाँ पे चार फंसा दें, कोई दिक्कत नहीं आई किसी भी बच्चे को। अच्छा देखो यार, तो आपके पास ये देखो, मैं एक काम करता हूं यहीं पे कट करके लिख दूं कि ज्यादा उसमें उलझता नहीं, अपन एक, एक इक्वेशन बच जाएगी हमारी, और क्या होगा ध्यान समझना। यदि मैं यहां पे बच्चे कितना डाल दूं, फोर डाल देता हूं, चार, और यहां पे भी हम क्या रख लें बच्चे, चार, ठीक है, ये डब्ल्यू की वैल्यू रख दी। अब देखो एक छोटी सी बात, या तो हम क्या करें बच्चे, इस इक्वेशन को पूरा सॉल्व करें या हम ऑप्शन की हेल्प लें। यहां पे हम ऑप्शंस की हेल्प ले लेंगे तो मेरे के हिसाब से ज्यादा आसान आपके लिए वही पड़ेगा। यदि मैं ऑप्शन की हेल्प से बच्चे आपको सिखाऊं तो जरा प्यार से इस चीज को देख लेना। देखो यार, यदि मैं बी की वैल्यू इन ऑप्शन में से सबसे पहले मुझे क्या चूज करना चाहिए, तो मेरा माइंड तो ये बोलता है बच्चे जो पॉइंटों में नहीं है वैल्यू पहले उसको चूज करो, वो ज्यादा आसान होगी। तो मैंने इस जगह पे क्या रख दिया, चार, तो, सॉरी आठ रख लिया बच्चे। तो ये हो गया बच्चे, इसकी जगह मैं रख रहा हूं देखो आठ, और इसकी जगह भी बच्चे रख लेते हैं क्या, आठ। तो अब मेरे को बताओ छह ऊपर है, नीचे कितना हो जाएगा, तो आठ माइनस चार कितना हो जाएगा बच्चे, चार हो जाएगा।
प्लस यहाँ ऊपर छह है बच्चे और यहाँ पे क्या जोड़ जाएगा, आठ और चार कितना हो गया, बारह। अब देखो यार इसको यदि हम सिंप्लीफाई कर लें तो ये हो जाएगा से दो तिया छह, दो दूना चार और ये हो जाएगा छह दूना बारह। तो मेरे को बताओ ये तीन बटा दो है और यहाँ कितना बच्चे एक बटे दो है, तो ये वैल्यू चार बटे दो बन गई, इसका मतलब दो बन गई। और ये देखो यार इसके बराबर यदि ये वैल्यू मिल गई, इसका मतलब जो मैंने ऑप्शन उठाया है वही मेरा इसका राइट आंसर बन जाना चाहिए। तो आपने देखा इस क्वेश्चन को कितना आसानी से हमने ट्रैक कर लिया। तो आपको पेपर में बिल्कुल अटेंटिव रहना है कि कौन सी चीज मेरे लिए आसान हो सकती है। बनाने के लिए बहुत सारे तरीके हैं बच्चे, लेकिन हम वो चीजों को डील करें जो हमको आसान लग रहे हों। हमेशा बेसिक में जाना ही समझदारी नहीं है, समझदारी आपको हर चीज की रखना है, ठीक है। तो ध्यान से समझ लिया आपने इस क्वेश्चन को, नहीं समझ आया दोबारा वीडियो को रिवाइंड करिए और दोबारा देखने का प्रयास करिए। वीडियो लंबा ना हो इसलिए मैं थोड़ा सा चीजें कट शॉर्ट में लेके चल रहा हूं, ठीक है। बहुत अच्छे से समझ लिए। अगला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है प्यारे बच्चे, और इसको बनाने के लिए हार्डली एक मिनट भी नहीं लगेगा, मैं आपको बता दूं। तीस सेकंड चालीस सेकंड यदि आपको मेरे तरीके से आपको इस चीज को पहचानना आता है तो ध्यान से समझना, जुड़ने का प्रयास करना। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत आसानी से आप इस क्वेश्चन को बना सकते हो प्यारे बच्चे, देखना जरा। चलो देखो यार, अब मेरे सामने जो नंबर है वो बोलता है boat goes 39 kilometre in down stream and 25 kilometre in up stream and takes 8 hours. अब मुझे कंबाइंड फिर से टाइम दे रखा प्यारे बच्चे, तो मैंने लिखा 39 अपॉन डाउन स्ट्रीम मतलब बी प्लस डब्ल्यू, ये दूरी हो गई बच्चे, ये आपकी स्पीड हो गई, मतलब ये टाइम का रिलेशन आ गया। फिर बोलते हैं आप जाते हो भाई 25, किसमें जाते हो भाई, अप में जाते हो, तो बी माइनस डब्ल्यू हो गया। तो ये अप है ये डाउन है, दोनों रिलेशन मिला कितने हैं भाई, आठ घंटे। पहली इक्वेशन, सॉरी फर्स्ट इक्वेशन, ठीक है। सेकंड इक्वेशन देखो, अब बोलता वहीं आप 10 घंटे लेते हो, कैसे जाने में, 52 किलोमीटर डाउन में जाते हो आप, तो 52 अपॉन बी प्लस डब्ल्यू प्लस और क्या जाते हो 30 किलोमीटर, किसमें जाते हो प्यारे बच्चे, अप में जाते हो, मतलब बी माइनस डब्ल्यू। तो बच्चे क्या होता है, होता सर ये है कि 10 घंटे लगते हैं। ये हो गई दूसरी इक्वेशन। अब आप मेरे को एक चीज बताओ, यदि हमारे पास दो इक्वेशन निकल के आ चुकी हैं, ठीक है, अब मुझे क्या करना है, इसमें आंसर सर बी का लगाना है। मुझे स्पीड किसकी ज्ञात नहीं करना है बच्चे, boat की, नाव की चाल ज्ञात करना है। इसका मतलब मेरा कंसर्न बी को लेकर है। इस बार ना तो मुझे डब्ल्यू दे रखा है प्यारे बच्चे, ना तो मुझे बी दे रखा है, दोनों ही बातें नहीं दे रखी है, तो मेरा काम इतना आसान नहीं होता, लेकिन मुझे आसान बनाना है। पहले मैं आपको इसको थोड़ा सा बेसिक में लेके जाऊंगा बच्चे, जो आप क्या कर सकते हो, गलती कर सकते हो, जो कि टाइम टेकिंग मेथड आप बना सकते हो। क्या यदि मैं ऐसे सोच लूं कि one upon B plus W को x मान लो और one upon b minus W को यदि हम y मान लें, ये बहुत टेंथ क्लास में हम नाइन्थ क्लास में करते थे सारी बातें, तो हमारी ये नई इक्वेशन ऐसे बन सकती थी, थर्टी नाइन एक्स प्लस यहाँ हो जाएगा twenty five y is equal to में कितना हो गया एट। फिर उसके बाद लिखते हैं आप फिफ्टी टू एक्स प्लस यहाँ लिखते हैं thirty y is equal to what ten. फिर से आपके पास दो इक्वेशन आ जाती है, मान लो ये तीसरी इक्वेशन हो गई और चौथी इक्वेशन होती। फिर क्या करते हैं आप x के कोफिशिएंट बराबर करते, फिर उस नंबर को काट देते, फिर भाई y की वैल्यू पहले निकलती, फिर x की वैल्यू निकलती, फिर आप इन इक्वेशन में पुट करते और इतने में तो तुम्हारी गाड़ी निकल चुकी होती। भैया पेपर में इतना समय थोड़ी ना है जो मैं इतना डिटेल में लेके जाऊं, इतना डिटेल में ही जाना लग रहा हूं तो भाई काहे के लिए मैं पढ़ रहा हूं फिर तो, राइट। तो आपको वो शॉर्टकट्स, वो अच्छे तरीके समझ आना चाहिए जो हमारे क्वेश्चनों को आसान बनाते हो। जी हाँ, मैं बिल्कुल आसान बनाने की बात कर रहा हूं। तो ये तरीका तो मेरे हिसाब से सर गलत है, एग्जाम ओरिएंटेड नहीं है, आंसर निकाल सकते हो, मैं इसके लिए रोकूंगा नहीं। जब क्वेश्चन मेरी ट्रिक से नहीं चलेगा तो बच्चे ऐसे ही बनाना पड़ेगा, और ये इस केस में मैं ही परेशान नहीं हूं, पूरी दुनिया परेशान है। जो इस क्वेश्चन को बना रहा है वो सारे बच्चे परेशान हैं, राइट। तो आपको भाई तरीके अलग अलग आना जरूरी है, ठीक है। अब ध्यान से सुनना, जो मेरा यूनिक तरीका है वो आपको सिखाता हूं, ठीक है। बहुत ध्यान से समझना, बहुत अच्छा तरीका मैं आपसे डिस्कस करने जा रहा हूं। मैं इस सारी चीज को रफ कर रहा हूं, यदि किसी बच्चे को स्क्रीनशॉट लेना है तो वो ले सकते हैं, बाकी मैं रफ कर दे रहा हूं। अब ध्यान से समझना, जो फालतू की बातें हमने अभी तक करी हैं सर वो मेरे लिए फालतू हैं, बाकी कुछ बच्चे इस मेथड से अभी तक बनाते आ रहे होंगे, लेकिन अब दोबारा नहीं बनाएंगे। मैं जो तरीका बता रहा हूं अब बच्चे उसी मेथड से आपको तरीके से बनाने का प्रयास करना है। सुनो यार, मुझे क्या करना है बच्चे, b प्लस डब्ल्यू और b माइनस डब्ल्यू, इन दो नंबर के लिए कुछ ऐसे नंबर अज्यूम करना है। ध्यान से सुनना, मतलब यहां पे कुछ ऐसा नंबर रखें और यहां पे कुछ ऐसा नंबर रखें जो इस 39 को कट करे हुए 25 को कट करे और दोनों को ऐड करें तो बच्चे 8 आ जाए। और जो नंबर इन दोनों के लिए तुम बच्चे रख रहे हो वही नंबर बच्चे यहां रख दें तो इस बार वो 10 दे जाए। और ये कर पाए ना आप तो सबसे आसान आपका वही मेथड है। तो सुनो कैसे करना है, ऐसे हजारों नंबर है रखने के लिए, लेकिन सही नंबर क्या होगा। मैं इन नंबर को उठाता हूं, 39 को कट करने वाले कौन कौन से नंबर हैं, तो यार 39 के फैक्टर उठा लो। 39 अपने आप से कट जाता है, 13 से ये नंबर कट जाता है, कोई दिक्कत नहीं, 3 से ये नंबर कट जाता है, और किसी से कटता है तो 1 से कटता है। ये सारे फैक्टर हैं। आगे चलो, यदि हम इसको कट करना चाहते हैं 25 को बच्चे, तो यार 25 के क्या क्या फैक्टर हो सकते हैं, 25 तो अपने आप में है, और एक 5 हो सकता है बच्चे, और एक 1 हो सकता है। अब आप मेरे को बताओ, यदि हम बारी बारी से वैल्यू को पुट करने का प्रयास करें, यदि मान लो मैंने b प्लस डब्ल्यू की वैल्यू मान लो 39 ही रख ली, तो 39 से 39 कट जाएगा। ध्यान से सुनना, मैं लिख नहीं रहा हूं ज्यादा, ठीक है। यहां पे यदि मान लो मैंने 25 का 25 उठा के लिख दिया तो क्या 8 बनेगा? मतलब मेरा पहला वाला पेयर इसके साथ जो बन रहा है वो गलत है। अब मान लो मैंने ये पेयर इसके साथ बनाया होता तो बच्चे 39 यदि मैं यहाँ रख देता, राइट, तो यार वन मिलता यहाँ पे, और पाँच रखता तो बच्चे पाँच पाँच पच्चीस होता, पाँच और एक छह ही बन पाता, मतलब मेरा थर्टी नाइन और फाइव का पेयर नहीं बन पाता। अब यदि मैं थर्टी नाइन और वन का पेयर यदि बच्चे बनाने का प्रयास करता तो क्या होता मेरे साथ, तो मेरे साथ ये प्रॉब्लम आती सर ये नंबर एक्सीड कर जाता। तो मेरे ये जो तीनों पेयर मैंने थर्टी नाइन के साथ पहले एक बार ट्राई किए हैं, ये करना नहीं पड़ेंगे, मैं आपको फिर से बता दूँ ये क्यों कर रहे हो, क्योंकि अभी प्रैक्टिस नहीं है। जब प्रैक्टिस हो जाएगी तो ये पेयर ऑटोमेटिक दिख रहे होंगे, आपको अंदाजा बैठाना आसान होगा जब आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। अभी प्रैक्टिस नहीं है तो बच्चे बहुत सारे काम तुम फोकट के करते रहोगे। चलो देखो यार, अब मैं ये सारी कॉन्सेप्ट हटाता हूं, सुनो अब ला आखिरी आखिरी रिलेशन और देख लो जल्दी से, इसको ध्यान से समझना, देखिएगा आप लास्ट रिलेशन लेके आ रहा हूं मैं, ध्यान सुनना। अब मैंने क्या किया बच्चे, 39 का पेयर हटा दिया, अब मुझे इससे मतलब नहीं है, अब मैं 13 पे चलता हूं। बच्चे 13 प्लस वाली वैल्यू है, नेगेटिव वैल्यू 25 यदि मैं ले लूं तो बच्चे प्लस वाले से माइनस वाला वैल्यू हमेशा छोटा होगा, तो मैं 39 से ये वाला पेयर नहीं ले सकता, तो भाई ये वाला पेयर हम ले सकते हैं। तो एक बार जरा ये वाला पेयर इसमें रख के देखते हैं अपन लोग। B प्लस डब्ल्यू की वैल्यू मान लो तेरह रख दी बच्चे यहाँ पे, और यहाँ पे कितनी रख दी बच्चे, पांच रख दी। तो आप मेरे को बताओ तेरह तिया उनतालीस होता है, और ये पांच पांच पच्चीस होता है प्यारे बच्चे, और ये दोनों का यदि हम मिलन कर दें तो बच्चे क्या आठ के बराबर होता है। ये बात बिल्कुल करेक्ट है, पहले इक्वेशन सेटिस्फाइड है, लेकिन जल्दबाजी मत करना सर, हो सकता है ये बात आपकी दूसरी इक्वेशन में गलत हो जाए, लेकिन देख लेते हैं, एक बार ट्राई कर लेते हैं। यहाँ पे हम तेरह रख रहे हैं बच्चे और यहाँ पे पांच रख रहे हैं, तो तेरह से इस नंबर को काटोगे तेरह चौक बावन होता है, तो चार यहाँ आएगा, यहाँ पांच से छह बार काटोगे तो छह और चार बच्चे दस होगा। इसका मतलब ये बात भी सेटिस्फाइड हो जाती है। इसका मतलब जो मैंने नंबर उठाए हैं वो बिल्कुल सौ प्रतिशत सही है। इसका मतलब b प्लस डब्ल्यू की वैल्यू बचे तेरह पे सेटिस्फाइड हो रही है और b माइनस डब्ल्यू की वैल्यू बचे पांच पे सेटिस्फाइड हो रही है। और मुझे निकालना क्या है, b की वैल्यू। ये सारी इक्वेशन शुरू से ही तो सॉल्व करते आ रहे हो। तो भैया तेरह और पांच हो गए अठारह, और अठारह का आधा किसको नहीं आता, सबको आता है sir nineteen kilometre, nine kilometre per hour, that will be the right answer. देखा आपने कितना बड़ा क्वेश्चन था, इतना बड़ा क्वेश्चन था, लेकिन आपको उस क्वेश्चन को सॉल्व करने में मेरे को लगता है चंद मिनट लगे, कुछ सेकंड का समय लगा और आपने पूरा का पूरा क्वेश्चन हिला दिया, आसान बना दिया। तो यही तरीके हैं जो हमको सिलेक्शन के पास ले जाते हैं। हमें सिलेक्शन तभी मिल रहा है बच्चे जब कहीं ना कहीं हम अच्छे अच्छे तरीके को साथ में लेके चल रहे हैं। तो ध्यान रखिए ये सारे तरीके आपको अपने सिलेक्शन से जोड़ने का काम करते हैं, राइट। तो चलिए फिर हम बढ़ते हैं और आगे, और क्या इसमें नया है ये हमारा वैसे कौन सा क्वेश्चन था? ये लास्ट क्वेश्चन ही है सर। आगे हमारा अलविदा कहने का टाइम आ गया है, राइट। उससे पहले हम कई सारी बातें आपसे कर लें सर। वीडियोस अभी तक नहीं देखें तो प्लीज आप देखने का प्रयास करिए। जो सीरीज मैंने चलाई है बच्चे, बहुत इंपॉर्टेंट सीरीज मैंने आपके सामने डिस्कस की है, सिंप्लीफिकेशन की हो चाहे वो टाइम एंड स्पीड डिस्टेंस की हो, दोनों ही स्पीड बहुत काबिल तारीफ होंगी यदि आप उन चीजों को बहुत अच्छे से समझ लेते हैं, ठीक है। यदि अब तक आपने मुझे फॉलो नहीं किया है तो प्लीज आप मेरे वेरियस चैनल्स पे जाकर मुझे फॉलो कर सकते हैं। यूट्यूब आप जिस वीडियो को देख रहे हैं इसी चैनल पे देख रहे हैं, आप टेलीग्राम पे जाएं और मेरे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें क्योंकि आपको इसके पीडीएफ्स वगैरह सारे उस पर मिल जाएंगे। उसके बाद आप फेसबुक पे मुझे लाइक कर सकते हैं। कई सारे वीडियोस के जो भी नोटिफिकेशन है वो इस पे मैं अपलोड करता रहता हूं और समय समय पे कई सारा कंटेंट वहां पे प्रोवाइड होता हूं और ट्विटर पे जाके भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो ये मेरे वेरियस प्लेटफॉर्म है जहां से मुझसे आप जुड़ सकते हैं और मुझसे कई सारी क्वेरीज आप कर सकते हैं। मैं सारे क्वेरीज के जवाब आपको इन डिफरेंट प्लेटफॉर्म के माध्यम से देने का प्रयास करता हूँ, राइट। तो चलिए, thank you so much for connecting with us. ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा और आपको कुछ नंबर दे के जाएगा, तो प्लीज़ आप दूसरों से शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिए। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा। मिलते हैं इसी उत्साह उमंग के साथ अगले वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। मिलते हैं, आज के वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। Thank you so much.